न्यूस ऐटीन इंडिया लेना के मन मुताबिक नहीं है ये बड़ी खबर सुन लीजिए अब तक जो नतीजे आए उसमें सबसे ज्यादा उन उम्मीदवारों का बोल बाला है जो इम्रान खान के समर्थन से मैदान में उतरे हुए है जो इम्रान खान की पार्टी तहरी के इंसाफ से जुड़े हुए ह तो निर्दली ये मैदान में उतराए और आकरे आपको देखने चाहिए नवाज शरीफ की पार्टी को 50 सीटों पर जीत हासल हुई है बिलावल भुट्रों की पार्टी 40 पर और अन्य के खाते में 8 सीटे इस वक्त पाकिस्तान नाशनल सेमली में 173 सीटों पर ये इस वक्त म पार्टी दूसरे नमबर पर इस वक्त दिखाई दे रही है और इसलिए हर कोई ये कह रहा है कि जो सेना चाहती थी क्या वाकिए वो नहीं हुआ नवाज शरीफ की पार्टी P.M.L. नून ने 50 सीटे अब तक जीत ली है और बिलावल भुट्रों की पार्टी P.P.P. ने 40 उसमें आपको तौकीर रजा नजर आ रहे हैं वो तीन तस्वीरे माफी चाहती हूँ दो तस्वीरे पाकिस्तान से थी और इस वक्त आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में भी चाहे वो हलदवानी हो, चाहे वो उत्तरप्रदेश में बुल्डोजर का अक्शन हो तौकीर रजा बार बार ये कह रहे हैं कि मैं गिरफतारी दूँगा उस बड़ी खबर पर हम जाएंगे लेकिन फिलाल आपके सामने जो पाकिस्तान से जुड़ी हुई खबर आ रही है वो यही है कि वहाँ बहुत बड़ा खेला हो गया है पाकिस्तान नाश्रल असेम्ली में इस वक्त अगर सबसे ज्यादा जीत का पर्चम लहराता हुआ कोई चेहरा नजर आ रहा है तो वो इंडिपेंडन्ट कैंडिट्स हैं जो समर्थन लिये हुए हैं इमराम खान का इमराम खान इस वक्त जेल में बंद है नवाज शरीफ जब आए पाकिस्तान की धर्ती पर जब उन्होंने खदम रखा तो जनता से ही कहा था डू यू लव मी तो जनता की तरफ से जानब से जवाब आया येस वी लव यू तो उन्होंने का तो आई लव यू टू लेकिन ये आई लव यू टू इस वक्त आकडों में तबदील होता हमारे साथ रक्षा विशेशग्य करनल आरेसन सिंग साहब जुड़ चुके हैं और पाकिस्तान से राज़तिक विशलेशक कमर चीमा इस वक्त इसलामाबाद से हमारे साथ जुड़ चुके हैं आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत हैं कमर भाई शुरुआत आप से कर रह हैं ठीक है को 75 के करीब पाकिस्तान तरीके इनसाफ है 50 के से जादा मुस्लिम लिग नवाज है और 40 के करीब जो है वो पीपल्स पार्टी है तो सिचुएशन यही नजर आ रही है कि सारी सियासी जमातें कोलेशन बनाएंगी माइनस इंडिपेंडेंट्स जो के इमरान खान क यह भी चीज़ें देखने की हैं लेकिन यह कंफर्म नहीं है अभी तक जी आप यह कह रहे हैं कि बाकी सब एक तरफ है और इमरान खान एक तरफ नजर आ रहे हैं है ना लगता तो यह नहीं है इसका मतलब यह कि जो कहा जा रहा था कि सेना चाहती है कि नवाज शरीफ एक ब सब्सक्साइब है ने से आले के चाहिए और इंडिपेंडेंट्स जो कह तरीक इंसाव के हैं वह उन्तिय के बनते हैं यह कि आने के बार पता चलेगा अभी तो अभी रुज़ल्ड नहीं है मैया करनल आरसन भी हमारे साथ जुड़े हुआ है करनल सिंग यह हुआ क्या है बतलब तस्वीर दिख रही थी कुछ और निकल गया कुछ और अब आएगा आगे क्या कोई नहीं जानता है ने मैं चीमा जीके साथ बिलकुल सहमत हूँ यह कोईलेशन गर्मेंट बनेगी और यह जान ले कि इनकी जो एलेक्शन्स जो है वो मुझे इस बात में कोई हिचक नहीं है कहने में कि वो बाहर से स्क्रिप्टिड होती है और इनका बिलकुल साफ है कहना कि यह कोईलेशन सरकार बने चाहे वो जर्दारी की बने या नवाज शरीफ की बने लेकिन बनेगी कोईलेशन दूसरी बात क्या है कि यह जो इंडिपेंडेंट्स के रूप में जो जीते हैं पीटी आई के लोक अब बाजार खुल जाएगी थोड़े दिर के बाद लिया का रुबिया जी और आप देखेगा कि अब बाजार में खरीद फरोख वहाँ पे शुरू हो जाएगा तीसरा चीज मैं यह भी बोल दूँ कि देखे मैंने किताब लिखी है दे मिलिटरी फैक्टर इन पाकिस्तान है और मुझे मुझे तमाम का स्मरण है लेकिन चीमा साहब मेरी बात से सहमत होंगे क कि आज तक मैंने इतना बड़ा वेव जब मैं रिलेटिव टॉम्स में बात करना हूं किसी एक लीडर के फेवर में मैंने नहीं देखा है जितना अभी इमरान खान के मैंने फेवर में करेड़ सिंग रोक रही हूं आपको इसी इसी मसले को आगी लेकर जा रही हूं कि इमरान ने वो सब जूट साबत कर लिया देखे जी इसमें कोई शक नहीं है इमरान खान का जो नेरेटिव है जो बियानिया है वो इंतहाई पॉपुलर है और जैसे मैंने पहले कहा कि उनका नेरेटिव एंटी इस्टैबलिश्मेंट है एंटी यूएस है और रिलिजिस नै है हुआ है एंटी वेस्ट और इंस तरह की चीजों का सो इमरान खान ने उसको कैश किया है नॉर्मली अगर देखा जाए तो पाकिस्तानी लोगों ने इमरान खान को इसलिए वोट नहीं किया कि उन्होंने बड़े डिवल्मेंट के काम किये हैं या वो बड़ा को हिस्टॉ और इकली पाकिस्तान की एकॉनमी को रिफॉर्म कर पड़े हैं लोग उनको वोट इसलिए दे रहे हैं शिर्फ उनकी बातों की वज़ा से सो पाकिस्तान की जो अवाम की जो अंडिस्टैंडिंग है वो और है और जो पाकिस्तान की जो स्टेट की नीड्स है वो बिलकुल ड development की बात कैसे करें पहले इतना जो गड़ा यहां पर खोदा गया है पहले वो तो भर देना आदमी उसके बाद आप पुल की बात करेंगे ब्रिज की बात करेंगे सड़क की बात करेंगे अभी तो गड़े में हैं पूरी की पूरी जमूरियत और यह मुझे आपको बताने की ज बरोसा तो होगा क्या वो भरोसा है देखें बात यह नहीं है कि देखें हर दफ़ा जब इमरान खान ओपोजिशन में होते हैं तो वो कहते हैं जी दूसरों ने लेक्शन चोरी किये अभी जब वो बात की जा यह उनके popular narrative की कि क्यों लोग उनको follow करते हैं मैं समझता हूं कि वो उनका जो उनका जो उनकी जो popularity है वो सिरफ और सिरफ तीन चार चीज़ों पर जिसके मैंने जिकर किया कि वह एक कि अमरीका और फौज ने मुझे मिलके निगाला है यह जो एक कॉंस्पिरेसी थेरी यह कॉंस्पिरेसी थेरी है जिसको वह प्रूव करना चाहते हैं कि कमर आप यह कह रहे हैं कि उन्होंने एक नारेटिव बना दिया पर्सेप्शन क्रिएट कर लिया पाकिसान की अवाम उस के साथ जाती हुए दिख रही है करनल सिंग डू यू अग्री विट इस मतलब वो इम्रान कान जो कहते हैं सेना करप्थ है करते हैं